नमस्ते, मैं हूं निखिल और आप देखना शुरू कर चुके हैं The Lallantop show. आज के शो में हम बात करेंगे भारतीय कुश्ती संघ के निलंबन पर। तमाम विवादों से घिरे कुश्ती संघ को केंद्रीय खेल मंत्रालय ने अगले आदेश तक निलंबित कर ही दिया। इस निलंबन के बाद भारतीय कुश्ती को लेकर फैसले कैसे लिए जाएंगे, इस फैसले से Brijbhushan Singh के दबदबे पर कितना प्रहार हुआ है और उन पहलवानों का क्या होगा जिन्होंने अपने तमगे वापस कर एक लकीर खींच दी थी। साथ ही जम्मू कश्मीर में तीन आम नागरिकों की मौत पर उठ रहे सवालों पर भी चर्चा होगी। क्या ये कस्टोडियल डेथ का केस था? अगर हाँ तो जिम्मेदारों पर क्या कार्रवाई होगी? सेना ने court of inquiry का वैसे आदेश दे दिया है। तनाव को देखते हुए पुंछ और राजौरी में मोबाइल इंटरनेट भी बंद है। साथ ही पीडीपी ने दावा किया है कि महबूबा मुफ्ती पीड़ित परिवारों से मिलने जाने वाली थीं, लेकिन उसके पहले उन्हें हाउस अरेस्ट कर लिया गया। बड़ी खबर पर चर्चा से पहले मध्य प्रदेश में हुए कैबिनेट विस्तार पर बात कर लेते हैं, जहां आज विधायकों ने मंत्री पद की शपथ ली। दो बार के विधायक मोहन यादव को मुख्यमंत्री बनाने के बाद पार्टी के इस फैसले का सबको इंतजार था कि कैबिनेट में कौन-कौन आएगा मोहन यादव की सरकार में। पूर्व केंद्रीय मंत्री प्रहलाद पटेल और वरिष्ठ नेता कैलाश विजयवर्गीय को भी जगह मिली है। कुल 28 विधायकों को मंत्री बनाया गया है, 18 नेताओं को कैबिनेट मंत्री बनाया गया है। इनमें कैबिनेट मंत्रियों में कैलाश विजयवर्गीय, प्रद्युम्न सिंह तोमर, तुलसी सिलावट, इंदल सिंह कंसाना, नारायण सिंह कुशवाहा, विजय शाह, राकेश सिंह, प्रहलाद पटेल, विश्वास सारंग, गोविंद सिंह राजपूत, करण सिंह वर्मा, इंदर सिंह परमार, संपतिया उइके, उदय प्रताप सिंह, राकेश शुक्ला, निर्मला भूरिया, नागर सिंह चौहान और चैतन्य कश्यप शामिल हैं। इसके अलावा 10 नेताओं को राज्य मंत्री की शपथ भी दिला दी गई है। कैबिनेट विस्तार पर नए मुख्यमंत्री मोहन यादव ने डबल इंजन सरकार की बात दोहराई। सुनिए उन्होंने आगे क्या कहा।
सबके समन्वय से हमारी नई कैबिनेट का गठन हुआ है और मैं उम्मीद कर रहा हूं कि जिस प्रकार का ये हमारा पूरा मंत्रिमंडल बना है, माननीय मोदी जी के नेतृत्व में ये डबल इंजन की सरकार विकास के सभी कामों को लेकर आगे चलेगी। आज 28 मंत्री बने, दो उप मुख्यमंत्री और मुझे मिला करके लगभग 31 का ये हमारा मंत्रिमंडल बना है। उम्मीद करेंगे जो बाकी जगह बची है उसको भी अन्य अवसर पर शीघ्र भरेंगे और विकास के मामले में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे। मुझे इस बात की प्रसन्नता है कि सभी प्रकार के सभी जिलों का, सभी क्षेत्र का, सभी अंचल का, पूरे मध्य प्रदेश का एक तरह से सबका समावेश करने का प्रयास किया था।
इन सारी घटनाओं के बीच मध्य प्रदेश में बीजेपी की नई सरकार में या नए इकोसिस्टम में पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान कहाँ हैं? अपनी भूमिका पर मीडिया को शिवराज ने क्या जवाब दिया, आप उन्हीं से सुनिए।
मंत्रिमंडल में एक तरफ जहां अनुभव की भट्टी में पके प्रशासनिक अनुभव के धनी वरिष्ठ राजनेता हैं, वहीं दूसरी तरफ युवा जोश भी है। मंत्रिमंडल पूरी तरह संतुलित है और क्षेत्रीय आवश्यकताओं को भी ध्यान में रखा गया है।
अब चलते हैं दिन की बड़ी खबर पर। आगे बढ़ने से पहले आप एक वीडियो देखिए।
दबदबा तो है, दबदबा तो रहेगा, ये तो भगवान ने दे रखा है। बजरंगबली की।
ये वीडियो यौन उत्पीड़न के आरोपों का सामना कर रहे भारतीय कुश्ती संघ WFI के पूर्व अध्यक्ष और भारतीय जनता पार्टी के सांसद Brijbhushan Sharan Singh का है। 21 दिसंबर को जब WFI के नए अध्यक्ष का चुनाव हुआ तो उसके बाद Brijbhushan Singh का यह वीडियो सामने आया था। इस नारे के अलावा उनके बेटे प्रतीक भूषण सिंह ने भी सोशल मीडिया पर एक पोस्टर लहराया था। इसमें लिखा था, दबदबा तो है, दबदबा तो रहेगा, ये भगवान ने दे रखा है। ये पोस्टर संजय सिंह की अध्यक्ष पद पर जीत के बाद लहराया जा रहा था। वही संजय सिंह जिन्हें Brijbhushan Singh का दाया हाथ कहा जाता है। अब आते हैं 24 दिसंबर पर। पहलवानों के लंबे समय से चल रहे विरोध के बीच सरकार ने एक बड़ा फैसला ले लिया, भारतीय कुश्ती संघ को निलंबित करने का फैसला। नए अध्यक्ष संजय सिंह भी निलंबित हुए और पूरी कार्यकारिणी भी। माने इस कुश्ती संघ में जितने पद थे सभी निलंबित हो गए। खेल मंत्रालय के अगले आदेश तक कुश्ती संघ निलंबित ही रहेगा। सरकार ने इसके पीछे WFI के नवनिर्वाचित कार्यकारी निकाय द्वारा लिए गए फैसलों को बताया है, जो पूरी तरह नियमों के खिलाफ है। सरकार के मुताबिक मंत्रालय ने उन सभी फैसलों को भी रद्द कर दिया है। दरअसल नवनिर्वाचित कुश्ती संघ ने जूनियर नेशनल चैंपियनशिप की घोषणा कर दी थी। इस टूर्नामेंट का आयोजन 28 दिसंबर से यूपी के गोंडा में होना था। खेल मंत्रालय ने अपने आदेश में कहा कि नेशनल चैंपियनशिप का ऐलान जल्दबाजी में किया गया और उसके लिए सही प्रक्रिया का पालन नहीं हुआ। मंत्रालय के मुताबिक इस तरह की प्रतियोगिता से पहले कम से कम 15 दिन का नोटिस देना जरूरी होता है ताकि पहलवान इसके लिए तैयारी कर सकें। मंत्रालय ने यह भी कहा कि ये फैसले WFI के प्रावधानों और नेशनल स्पोर्ट्स डेवलपमेंट कोड का उल्लंघन है। इन फैसलों से नए अध्यक्ष की मनमानी दिखाई देती है जो सिद्धांतों के खिलाफ है और इसमें पारदर्शिता नहीं है। यह भी कहा गया कि नवनिर्वाचित कार्यकारिणी पर पूरी तरह से पुराने पदाधिकारियों का ही कंट्रोल है। कुश्ती संघ का काम पुराने पदाधिकारियों के परिसरों से चल रहा है। इसमें वह परिसर भी शामिल हैं जहां महिला पहलवानों के साथ यौन उत्पीड़न होने की बात कही गई है। हम सभी जानते हैं कि महिला पहलवानों ने इस साल जनवरी में तत्कालीन WFI अध्यक्ष Brijbhushan Singh पर यौन उत्पीड़न का आरोप लगाया था। उसके बाद से पहलवान लगातार Brijbhushan Singh से अध्यक्ष पद से इस्तीफे और Wrestling Federation को भंग करने की मांग कर रहे थे।
बृजभूषण कैसरगंज से बीजेपी के लोकसभा सांसद भी हैं, इसलिए सरकार पर उनको बचाने का इल्ज़ाम लगा। हालाँकि Brijbhushan Singh हमेशा इन आरोपों को खारिज करते रहे। उन्होंने कई बार आरोपों को झूठा बताते हुए कहा कि अगर आरोप साबित हो जाएँ तो उन्हें फांसी दे दी जाए। फिलहाल उनके खिलाफ मामला कोर्ट में है। हमने पहले भी The Lallantop show की कई किस्तों में इस विषय पर विस्तार से चर्चा वैसे की है, लेकिन अब बृजभूषण सिंह अध्यक्ष पद पर थे नहीं। बृजभूषण की भले विदाई हो गई, लेकिन WFI के नए अध्यक्ष उन्हीं के खेमे से थे। संजय कुमार सिंह को जीत मिली थी। संजय सिंह का मुकाबला कॉमनवेल्थ गेम्स में गोल्ड मेडल जीत चुकी अनीता श्योराण से हुआ था। संजय सिंह को 40 वोट मिले, जबकि अनीता श्योराण को मात्र 7 वोट मिले। अनीता महिला पहलवानों के यौन शोषण मामले में बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ एक गवाह भी हैं। इन्हें बृजभूषण के खिलाफ धरना देने वाले पहलवानों का समर्थन मिला हुआ था। चुनाव की प्रक्रिया इस साल जुलाई में शुरू हुई थी, लेकिन कोर्ट केस के कारण ये चुनाव टलता रहा। हाल में सुप्रीम कोर्ट ने इस चुनाव पर पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट की ओर से लगाई गई रोक को रद्द किया और इसके बाद ही चुनाव की तारीख का ऐलान हो पाया। संजय कुमार सिंह उत्तर प्रदेश के कुश्ती संघ और राष्ट्रीय कुश्ती संघ दोनों में पदाधिकारी रहे हैं। साल 2019 में भारतीय कुश्ती संघ की कार्यकारी कमेटी में संयुक्त सचिव चुने गए थे, मतलब WFI की पिछली कार्यकारी परिषद का ये हिस्सा थे। जब साल 2009 में उत्तर प्रदेश कुश्ती संघ बना तो बृजभूषण शरण सिंह प्रदेश अध्यक्ष बने और संजय सिंह उपाध्यक्ष। ऐसा कहा जाता है कि पूर्वांचल की महिला पहलवानों को आगे लाने में संजय सिंह की अहम भूमिका रही है। ये जग जाहिर है कि संजय कुमार सिंह बृजभूषण के करीबी हैं। बीबीसी की एक रिपोर्ट में संजय सिंह खुद कहते हैं कि बृजभूषण शरण सिंह और उनके पारिवारिक ताल्लुकात हैं। वो दोनों पिछले 3 दशक से एक दूसरे के साथ काम कर रहे हैं। हालाँकि जब राष्ट्रीय कुश्ती संघ को सरकार ने निलंबित किया तो बृजभूषण सिंह ने कहा कि उन्होंने 12 साल कुश्ती के लिए काम किया, अच्छा किया या गलत किया इसका मूल्यांकन समय करेगा। उन्होंने कहा कि वो कुश्ती से संन्यास ले चुके हैं, अब जो भी फैसला लेना है या कानूनी प्रक्रिया अपनानी है इस पर चुने गए फेडरेशन के लोग फैसला करेंगे। संजय सिंह से रिश्तों को लेकर बृजभूषण ने क्या कहा, अब आप वो भी सुनिए।
संजय सिंह भुइहार बिरादरी के हैं, यानी कि मेरे वो रिश्तेदार नहीं हैं। आनन फानन में पुरानी कमेटी को एक निर्णय लेना पड़ा, अंडर 15 और 20, क्योंकि 31 दिसंबर को इनका ये सत्र समाप्त हो जाएगा। उसके बाद अगर ये टूर्नामेंट होता है तो उनका एक साल खराब हो जाएगा। इसलिए सारी फेडरेशनों ने मिलकर ये फैसला लिया कि किसी तरीके से खेल का एक वातावरण शुरू हो।
दरअसल फेडरेशन के चुनाव के पहले 11 दिसंबर को ही पहलवान बजरंग पूनिया और साक्षी मलिक ने खेल मंत्री अनुराग ठाकुर से मुलाकात की थी। दोनों पहलवानों ने खेल मंत्री से अपील की थी कि संजय सिंह को WFI के अध्यक्ष पद का चुनाव न लड़ने दिया जाए। बजरंग पूनिया ने तब कहा था कि सरकार ने उन्हें आश्वासन दिया था कि Brijbhushan Sharan Singh से जुड़ा कोई भी व्यक्ति चुनाव नहीं लड़ेगा। इस भरोसे पर पहलवानों ने अपना विरोध वापस लिया, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। संजय सिंह तो जीते ही, उनका पूरा पैनल भी चुनाव जीता। सीनियर वाइस प्रेसिडेंट पद पर देवेंद्र कटियार, वाइस प्रेसिडेंट पद पर ए के शाह, जयप्रकाश जीत कर आए। ऐसे में कहा जाने लगा कि बृजभूषण तो निकल गए, लेकिन सब कुछ उन्हीं के हिसाब से हुआ। ऐसे में एक बार फिर पहलवानों का विरोध जोर पकड़ गया। 21 दिसंबर को ही ओलंपिक मेडलिस्ट साक्षी मलिक ने रेसलिंग से संन्यास का ऐलान किया। 21 दिसंबर को वो मीडिया के सामने आई और WFI के चुनाव पर गंभीर सवाल उठाते हुए रोते हुए अपने जूते मेज पर रखे और कहा कि वो संन्यास ले रही हैं। इसके एक दिन बाद ओलंपिक मेडलिस्ट बजरंग पूनिया ने भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को एक पत्र लिखा और अपना पद्मश्री लौटाने का ऐलान कर दिया। बजरंग पूनिया ने प्रधानमंत्री को लिखा कि कुश्ती महासंघ के चुनाव में एक बार फिर Brijbhushan Singh का कब्जा हो गया, जबकि गृहमंत्री ने आश्वासन दिया था कि वो बृजभूषण और उनके करीबियों को बाहर करेंगे। कुश्ती संघ के निलंबन के एक दिन पहले ही साक्षी मलिक ने एक और मुद्दा उठाया था। साक्षी ने 23 दिसंबर की रात अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर लिखा कि वो जूनियर पहलवान क्या करें जो उन्हें फोन करके बता रही हैं कि 28 तारीख से जूनियर नेशनल होने हैं और नए कुश्ती फेडरेशन ने नंदिनी नगर गोंडा में करवाने का फैसला ले लिया है मुकाबला। आपत्ति जताते हुए साक्षी ने लिखा था कि गोंडा Brijbhushan Singh का इलाका है। अब आप सोचिए कि जूनियर महिला पहलवान किस माहौल में कुश्ती लड़ने वहां जाएंगी। इस जूनियर चैंपियनशिप को लेकर इंडियन एक्सप्रेस अखबार ने एक रिपोर्ट भी पब्लिश की है। ये रिपोर्ट कहती है कि संजय सिंह ने बृजभूषण के प्रभाव में आकर गोंडा में जूनियर चैंपियनशिप कराने का फैसला लिया था और यही फैसला कुश्ती संघ के गले की फांस बना। WFI के नए महासचिव प्रेमचंद लोचब ने भारतीय ओलंपिक संघ IOA को एक पत्र लिखा, बताया कि संजय सिंह ने उन्हें शामिल किए बिना जूनियर चैंपियनशिप कराने का फैसला ले लिया। उनके मुताबिक कार्यकारी समिति की यह बैठक बिना किसी सूचना या कोरम के आयोजित कर ली गई। एक सूत्र ने अखबार को बताया कि महासचिव को इस बारे में अंधेरे में रखा गया, जबकि उनसे सलाह ली जानी चाहिए थी। तय प्रोटोकॉल का उल्लंघन हुआ। ये चुनाव के कुछ ही घंटों के भीतर हो गया, इसलिए महासचिव ने यह लेटर लिख दिया ताकि ऐसा दोबारा न हो। रिपोर्ट में खेल मंत्रालय के एक अधिकारी के हवाले से यह भी लिखा गया कि नई कार्यकारिणी के गठन के बावजूद WFI का सारा कामकाज बृजभूषण के सरकारी बंगले, जो भारतीय कुश्ती महासंघ के कार्यालय के रूप में भी जान लिया जाता है, वहां से ही संचालित किया जा रहा था। मंत्रालय ने सस्पेंशन के लेटर में भी बिना नाम लिए इस बात का जिक्र किया है। कुश्ती संघ के निलंबन के बाद फेडरेशन का कामकाज कैसे होगा, इसकी जिम्मेदारी सरकार ने भारतीय ओलंपिक एसोसिएशन को दी है। IOA को एक एडहॉक कमेटी बनाने को कहा गया है।
IOA अध्यक्ष पीटी उषा को लिखे पत्र में कहा गया है कि एथलीट के सिलेक्शन, अंतर्राष्ट्रीय कंपटीशन में खिलाड़ियों के भाग लेने और बाकी कामकाज के लिए ये समिति काम करेगी। इसे तत्काल प्रभाव से लागू करने को भी कहा गया है। सरकार ने एक एडहॉक व्यवस्था तो कर दी है अब, लेकिन बड़ा सवाल तो वही है जो महिला पहलवानों ने उठाया था, महिला खिलाड़ियों की सुरक्षा, क्योंकि यही पहलवान अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर देश के तिरंगे की शान बढ़ाती हैं और फिर आवाज़ उठाने के लिए पुलिस की लाठियां भी खाती हैं। क्या फेडरेशन के सस्पेंशन से कोई बदलाव आ जाएगा या इसके स्ट्रक्चर को बदलने की ज़रूरत है? इसे समझने के लिए हमने बात की वरिष्ठ खेल पत्रकार शारदा उगरा से।
सब सब कुछ होने के बावजूद फेडरेशन में जब नए इलेक्शन हुए तो एक भी महिला सदस्य, एक भी महिला ऑफिशियल का इलेक्शन नहीं हुआ है। और आप देखते हैं कि जो भी उनके पहली चीज़ तो होनी चाहिए कि आपकी एक कंप्लेंट्स कमेटी फॉर्म हो, आपकी या IOA की। तो WFI के बॉस जो हैं, अगर हम ऐसे बहुत ऑर्डिनरी तरीके से से आपको बताएं, वो Sports Ministry नहीं है, वो इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन है। तो इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन को कुछ एक्ट करना चाहिए था। इसलिए आपने सुना आज की खेल मंत्री ने कहा है कि IOA ad-hoc पैनल वो करे, ad-hoc पैनल बनाए और रेसलिंग का जो जो भी बचा है, जो भी ऑर्गेनाइजेशन करना है, वो उस उसका वो ले ले, जॉब ले ले उसका। तो हम देखते हैं कि ऐसे ऐसे ही बिल्कुल रैंडमली ऐसी चीज़ें चल रही हैं। जो होना चाहिए स्ट्रक्चर प्रॉपर। अच्छा, आप जाके वेबसाइट पे देखेंगे तो कभी-कभी ऑफिशियल्स के नाम नहीं होंगे, कभी-कभी कमेटी में नाम नहीं। तो जो कमेटी को, जैसे अगर किसी आ, महिला खिलाड़ी या किसी आ, आ, मेल खिलाड़ी ने भी कहा, किसी आदमी ने भी कुछ कंप्लेंट करनी है किसी के बारे में, तो वो जाए कहाँ? और क्योंकि इस बार बृजभूषण के खिलाफ था, आ, महिलाओं ने अपनी आवाज़ उठाई थी, तो उनको तो समझ में नहीं आया कि, कि, वो, कि वो किस तरफ जाए। इसीलिए वो बाहर आके आ, आ, वो सड़क पे बैठ गए और उन्होंने सोचा कि Sports Ministry उनकी हेल्प करेगा, IOA Indian Olympic Association help करेगा। तो बदलाव की तो बहुत ज़रूरत है। तो प्रोफेशनल अपॉइंटी होंगे तब आप प्रॉपर सिस्टम स्ट्रक्चर लगा ला सकते हो खेल में। ये हमारे स्पोर्ट्स फेडरेशन में भी है, बीसीसीआई में भी है। तो क्रिकेट में भी ऐसे ही चल रहा है। क्रिकेट पे पैसा ज़्यादा है तो सब कह रहे हैं नहीं नहीं बहुत अच्छा, बहुत अच्छा ऑर्गेनाइजेशन है, लेकिन ये जो चीज़ें हैं, अब्यूज, हैरेसमेंट, बुलिंग, सेफ गार्डिंग जिसको कहते हैं स्पोर्ट में, उसकी कोई भारतीय स्पोर्ट्स में तो उसका कोई वो सोचता ही नहीं है भारतीय खेल में इसके बारे में, और वो सोचता है कि वो जब तक हम मेडल जीते हैं तो सब ठीक है।
सिर्फ स्ट्रक्चर का मामला भी नहीं है। Brijbhushan Sharan Singh पर लगे यौन शोषण के आरोपों की जांच के लिए भारतीय ओलंपिक एसोसिएशन ने जो कमेटी बनाई थी उसने कहा था कि संस्था में इंटरनल कंप्लेंट्स कमेटी आईसीसी नहीं है और यौन शोषण कानून के तहत आईसीसी का होना अनिवार्य है। अगर आप छोटी मोटी कोई भी नौकरी करते होंगे तो आप अपने दफ्तर में पूछिएगा, एक आईसीसी नाम की संस्था होती है, ये देश का ही कानून है।
हालांकि भारतीय कुश्ती संघ इस कानून का उल्लंघन करने वाला अकेला नहीं है। इंडियन एक्सप्रेस की एक रिपोर्ट बताती है कि भारत के 30 में से 16 स्पोर्ट्स फेडरेशन आईसीसी वाले नियम का पालन नहीं करते, इसलिए महिला खिलाड़ियों की समस्याएं गंभीर हो जाती हैं। ऐसे में क्या अलग से महिला कुश्ती संघ बनाने की जरूरत है? सुनिए शारदा उगरा इस पर क्या मानती हैं।
अलग से महिला कुश्ती संघ अब बना नहीं सकते क्योंकि जो वर्ल्ड बॉडी है, the United World of Wrestling, और जो ओलंपिक्स में भी होता है कि एक खेल को महिला और आदमियों के साथ ऑर्गेनाइज करना पड़ता है। जो भी फेडरेशन है वो साथ भी मेन एंड वुमेन का स्पोर्ट्स वो ऑर्गेनाइज करेंगे। तो यही है कि आप महिला संघ नहीं बना सकते, लेकिन महिलाओं का आप अगर उन, उन उनमें ज़्यादा अपॉइंटीज हो ऑफिशियल के तौर से, कोचेज कोचेज जो अपॉइंट होते हैं, वो आप देखिए महिला कोच कितने कम है स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया साई में, जो होंगे वो असिस्टेंट कोच होंगे किसी मेल कोच के। तो द प्रेजेंस जो होती है महिलाओं का, जो जो उनकी जिम्मेदारियां उनको आप दें, उनको ऑफिशियल स्टेटस दें, पावर दें, डेजिग्नेशन दें, वो ज़्यादा बढ़ना चाहिए। जो तो आपने आरक्षण किया है तैंतीस परसेंट का पार्लियामेंट में, उस तरह से अगर आप खेल उसमें भी करें तो शायद फर्क पड़ेगा कि कि खिलाड़ियों को लगेगा कि हम कहीं तो जा सकते हैं, किसी से भी बात कर सकते हैं।
इसी साल अगस्त में यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग ने भारतीय कुश्ती संघ की सदस्यता को सस्पेंड कर दिया था। सस्पेंड ही हो रहे हैं हम यहाँ भी वहां भी। दरअसल यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग ने मई 2023 में WFI को एक पत्र लिखा। इसमें अगले 45 दिन यानी 15 जुलाई तक भारतीय कुश्ती संघ का चुनाव कराने को कहा गया था। यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग का कहना था कि अगर ये चुनाव इस तारीख तक नहीं कराया जा सके तो WFI की सदस्यता को सस्पेंड कर दिया जाएगा। जब चुनाव नहीं ही हो पाए तो यह फैसला लिया गया। ये भारतीय कुश्ती खिलाड़ियों के लिए बड़ा झटका माना गया, क्योंकि इसके कारण भारतीय पहलवानों को किसी अंतर्राष्ट्रीय टूर्नामेंट में एक न्यूट्रल फ्लैग के साथ हिस्सा लेना पड़ता अगर वो जाते तो, यानी वो भारतीय झंडे के तले प्रतियोगिता में भाग नहीं ले पाते। अब संजय सिंह के अध्यक्ष बनते WFI ने यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग को चिट्ठी लिखकर बैन हटाने की मांग की थी। अब आपको भारतीय कुश्ती संघ के बारे में थोड़ी जानकारी और दे देते हैं। WFI केंद्रीय खेल मंत्रालय से मान्यता प्राप्त फेडरेशन है जो कुश्ती से जुड़ी सभी गतिविधियों की देखरेख करता है। मतलब यह हुआ कि यह संस्था सरकार से वित्तीय और दूसरी मदद के योग्य है, पैसा आता है। इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन से भी ये एफिलिएटेड है। साल उन्नीस सौ सड़सठ में इसका गठन हुआ। WFI के संविधान के अनुसार इसका एक अध्यक्ष होता है, एक सीनियर वाइस प्रेसिडेंट होता है। इसके अलावा WFI की वेबसाइट बताती है कि अभी इसके छह वाइस प्रेसिडेंट हैं। WFI संविधान के मुताबिक अध्यक्ष पद का चुनाव हर चार साल में एक बार होता है। एक व्यक्ति अधिकतम तीन कार्यकाल यानी बारह साल से ज्यादा अध्यक्ष पद पर नहीं रह सकता। तीन कार्यकाल। Brijbhushan Singh बारह साल से इस पद पर थे।
तब उन्होंने हरियाणा से कांग्रेस के राज्यसभा सांसद दीपेंद्र हुड्डा को हराया था। वहीं महासचिव या कोषाध्यक्ष दो कार्यकाल या आठ साल से ज्यादा पद पर नहीं रह सकते। इनके चुनाव के लिए हर चार साल में जनरल काउंसिल की बैठक होती है। इसी बैठक में वोटिंग भी होती है। राज्यों के फेडरेशन के प्रतिनिधि ही वोट कर सकते हैं। हम जानते हैं कि बिहार, यूपी या सभी राज्यों का अलग-अलग कुश्ती फेडरेशन भी होता है, लेकिन कुश्ती फेडरेशन का जो चुनाव है वो कितना पारदर्शी होता है, क्या इसमें कोई राजनीतिक दबाव दखल चलता है, इसे समझने के लिए हमने बात की कुश्ती के पूर्व राष्ट्रीय कोच ज्ञान सिंह से। सुनिए वो क्या बता रहे हैं।
और बहुत मजबूत आदमी है, बहुत रसूखदार आदमी है, उसके पास वो सारी चीज है जो आप स्पोर्ट्स फेडरेशनों को बजाने के लिए चाहिए होती हैं। तो वो उसके बाहर जब तक वो उनको सब ए टू जेड स्टेट को डायरेक्ट गवर्नमेंट ये नहीं कहेगी ना कि भाई हम इसका सपोर्ट नहीं कर रहे ब्रजभूषण का, तब तक कोई आने के लिए तैयार नहीं था। मैंने कम से कम नहीं तो दस बारह स्टेटों से बात की होगी, तो मैं नाम किसी का नहीं लूंगा क्योंकि फिर अच्छा नहीं लगेगा, फिर आगे से ऐसी बातें नहीं होंगी। उनका कहना ये था, ज्ञान जी आप उसको कैसे हरा सकते हो, आपके पास उतनी पावर है, आपके पास उतना पैसा है, आप किसको क्या करोगे। इवन पैसे भी चले हैं, चलते थे, इस बार तो नहीं मैं कह सकता, पर पैसे भी लेते हैं लोग। मैंने खुद एक बार इलेक्शन लड़ा तो मेरे को भी ये जिम्मेवारी दी गई, भाई जाओ जो जो स्टेटें मांगे दो चार पांच लाख तो दे देना उनको। तो मैंने उनको उस टाइम कहा था मैं पैसे देने की लिस्ट में मैं नहीं जाऊंगा, अगर कोई मैं जाऊंगा सबके पास, अगर जिसको पैसा देना है वो कोई और आदमी एक साथ रख लो, वो देगा, मेरे से पैसे ना लिए जाएंगे ना दिए जाएंगे। तो यहाँ तक ये भी दौर मैंने देखा है भाई, हाँ ऐसा भी होता था। और अच्छे अच्छे जो आज तक भी हैं फेडरेशनों में, कई कई फेडरेशनों को कब्जा रखे हैं उन जो स्टेटों के हैं, वो एक एक में नहीं कई कई फेडरेशनों में पैर रखे हुए हैं, उन्होंने पैसे मांगे हमारे सामने। मतलब एक बार तो मुझे याद है कि डीजीपी थे होते थे, उसको मैसेज कर दिया कि मुझे दो लाख रुपए दे दो। उसने फिर कहा, मैंने कहा ये इलेक्शन लड़ना हो तो चुप रहो, नहीं तो फिर बोला मैं इसको अरेस्ट करवा दूंगा। तो यहाँ तक की बातें मैंने मतलब प्रैक्टिकली मैंने मैंने वो करी हैं। और आज ब्रजभूषण जी जो हैं वो इतने पावरफुल हैं स्पोर्ट्स के हिसाब से कि आप उनको हरवा दो या मतलब किसी तरीके मतलब हरा दो, वो पॉसिबल नहीं है। उसको या तो सरकार का सहारा मिले, सरकार उसका डर निकाले और सरकार हर एक से बात करे, तो एक तो ये तरीका है।
अब रुक करते हैं दिन की दूसरी बड़ी खबर का, बड़ी गंभीर। ये अंतिम यात्रा है उन रणबांकुरों की जिन्होंने देश की सुरक्षा के लिए अपने प्राणों की आहुति दे दी।
क्या आपको 21 दिसंबर का दिन याद है? इस रोज कश्मीर के पुंछ इलाके में आतंकवादियों ने घात लगाकर सेना के काफिले पर हमला कर दिया। इसमें सेना के चार जवान नायक बीरेंद्र सिंह, नायक करण कुमार, राइफलमैन चंदन कुमार और राइफलमैन गौतम कुमार शहीद हो गए थे। यह हमला कैसे हुआ और कहाँ हुआ, इसका ब्यौरा हमने आपको 22 दिसंबर के The Lallantop show में दिया था। फिर भी एक छोटा रिकैप करा रहे हैं क्योंकि हमले वाली जगह से कुछ निर्दोष नागरिकों की मौत का मामला भी सामने आया है। कहा जा रहा है कि यह केस कस्टोडियल डेथ का हो सकता है और नाम सेना का लिया जा रहा है। आरोप लग रहे हैं कि ये मौतें मिलिट्री कैंप में हुए टॉर्चर की वजह से हुई। तो पहले लोकेशन को खंगालते हैं। जम्मू कश्मीर के राजौरी में एक इलाका है, इसका नाम है डेरा की गली, डीकेजी बोलते हैं। 20 दिसंबर की रात यहाँ एक सैन्य ऑपरेशन शुरू हुआ। सहयोग के लिए अतिरिक्त फोर्स का बुलावा भेजा गया। बुलफिया से राजौरी के थाना मंडी को सेना की एक टुकड़ी रवाना हुई। कॉन्वॉय जिस रास्ते से मूव कर रहा था उस रास्ते पर टोपा पीर नाम की एक जगह पड़ती है। ये इलाका पुंछ जिले में पड़ता है, पुंछ राजौरी आसपास के जिले हैं। टोपा पीर वाले रास्ते में एक जगह सड़क बड़े तीखे कोण पर घूमती है और इसे कहते हैं धतियार मोड़। तो 21 दिसंबर की शाम तीन बजकर पैंतालीस मिनट हुए थे। सूरनकोट से रवाना हुआ आर्मी का जत्था इस मोड़ पर पहुंचा। एक जिप्सी और एक ट्रक थे। वहां छुपे बैठे आतंकवादियों ने ट्रक और जिप्सी पर फायर खोल दिया। अब सवाल ये कि टोपा पीर इलाके से निर्दोष नागरिकों की मौत का कनेक्शन क्या है? इसका जवाब मिलता है बीबीसी की एक रिपोर्ट में। इसमें लिखा है कि पुंछ में हुई आतंकवादी वारदात के अगले दिन यानी 22 दिसंबर को सुरक्षा बलों ने 8 लोगों को हिरासत में लिया। इस एक्शन का संबंध पुंछ में हुए आतंकवादी हमले से जुड़ी पूछताछ से संबंधित था। 22 दिसंबर को ही मुठभेड़ वाली जगह के आसपास यानी टोपा पीर इलाके में 3 लोगों के शव बरामद हुए। ये भी दावा किया जा रहा है कि परिवारजनों को कॉल किया गया, उनसे कहा गया कि कैंप में आके शव ले जाइए। ये 3 मृतक उन 8 लोगों में शामिल थे जिन्हें सुरक्षा बलों ने हिरासत में लिया था। मृतकों के नाम हैं सफ़ीर अहमद और उनके 2 रिश्तेदार मोहम्मद शौकत और शबीर अहमद। अब बात इस मामले पर सरकारी महकमों से आए बयानों की। 23 दिसंबर को जम्मू कश्मीर के पीआर एंड इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट ने इस बाबत एक्स पर पोस्ट किया। इसमें लिखा था कि पुंछ जिले के बुल्फियाज में कल 3 नागरिकों की मौत रिपोर्ट की गई। मेडिकल और कानूनी औपचारिकताओं को पूरा किया गया। मामले में कानूनी कार्रवाई शुरू हो गई। सभी मृतकों के लिए सरकार ने मुआवजे की घोषणा कर दी है। सरकार ने मृतकों के परिवारों के सदस्यों को नौकरी देने की भी घोषणा की है। 3 नागरिकों की मौत पर 23 दिसंबर को ही सेना की ओर से भी आधिकारिक बयान आया, जिसमें कहा गया 21 दिसंबर 2023 की घटना के बाद सुरक्षा बलों द्वारा ऑपरेशन क्षेत्र में तलाशी अभियान जारी है। क्षेत्र में 3 नागरिकों की मौत के संबंध में रिपोर्ट प्राप्त हुई है। मामले की जांच चल रही है। भारतीय सेना जांच के संचालन में पूर्ण समर्थन और सहयोग देने के लिए प्रतिबद्ध है। सेना ने भी कहा है कि मामले की जांच चल रही है और वो जांच में पूरा सहयोग और समर्थन देंगे। इस बयान में कहीं भी इस बात का जिक्र नहीं है कि जो 3 लोग मारे गए उनकी मौत किन वजहों से हुई। इंडियन एक्सप्रेस अखबार की खबर के मुताबिक इस मसले की जांच के लिए सेना ने कोर्ट ऑफ इंक्वायरी का आदेश दिया है।
और जम्मू कश्मीर पुलिस ने इस मामले में हत्या की कोशिश से जुड़ी आईपीसी की धाराओं के तहत अज्ञात लोगों के खिलाफ पुंछ के सूरनकोट पुलिस स्टेशन में एक एफआईआर दर्ज की है। इस सरकारी जांच कितनी आगे बढ़ी है, इस पर आगे बात करेंगे। तीन आम नागरिकों की मौत पर कश्मीर के पॉलिटिकल कॉरिडोर में क्या हलचल मची हुई है, पहले ये जान लेते हैं। महबूबा मुफ्ती की पार्टी पीडीपी ने दावा किया है कि वो मृतकों के परिवारों से मिलने जाने वाली थी और इससे पहले उन्हें घर में नज़रबंद कर दिया गया, हाउस अरेस्ट। ये तो है महबूबा मुफ्ती की पार्टी के आरोप। पुंछ में तीन नागरिकों की मौत पर महबूबा मुफ्ती ने सेना पर भी गंभीर आरोप लगाए हैं। सोशल मीडिया साइट एक्स पर मुफ्ती ने पोस्ट किया, डीकेजी आर्मी कैंप ने थाना मंडी क्षेत्र से पंचायत बंगिया के नागरिकों को उठाया है और उनके बारे में जानकारी छुपा रही है। कैंप में उनके परिवार के सदस्यों को उनसे मिलने की इजाज़त नहीं दी जा रही, जो टोपा प्रकरण की वजह से डरे हुए हैं, जहां नागरिकों को हिरासत में मौत के घाट उतार दिया गया था। आगे महबूबा मुफ्ती लिख रही हैं इसमें कि मनोज सिन्हा जी से अनुरोध है कि इन गरीब परिवारों पर इसी तरह की त्रासदी आने से पहले हस्तक्षेप करें। महबूबा मुफ्ती की तरह ही जम्मू कश्मीर के पूर्व सीएम उमर अब्दुल्ला ने भी सेना की भूमिका पर सवाल उठाए। उन्होंने एक्स पर लिखा कि अगर हिरासत में हत्या के आरोप सच हैं तो ये सुरक्षा बलों और आफ्सपा के तहत सुरक्षा बलों को मिले मिलने वाली सुरक्षा का दुरुपयोग है। अब तो मानवाधिकारों के उल्लंघन के किसी मामले की निष्पक्ष जांच और सजा की मांग भी बेतुकी है, क्योंकि जो लोग दोषी पाए गए वो भी सजा पूरी किए बगैर आज़ाद घूम रहे हैं। ये तो रही आरोपों की फहरिस्त, जिनके आधार पर किसी ठोस नतीजे पर पहुंचना फिलहाल मुश्किल है, तर्कसंगत भी नहीं होगा। लेकिन सवाल यहाँ ये भी है कि सुरक्षा बलों ने पुंछ हमले की पूछताछ के लिए लोगों को किस बिना पर उठाया और अब जब उनमें से तीन लोगों की मृत्यु हो गई है तो इसकी जांच कहाँ तक पहुंची है। जब आप जानने के लिए हमने कश्मीर के कुछ पत्रकारों से बात की, सुनिए।
पुंछ राजौरी में सेना की दो गाड़ियों पर आतंकी हमले के बाद, जिसमें चार सेना के जवान शहीद हुए और तीन अन्य गंभीर रूप से घायल हुए, उसके बाद जो है सेना ने एक महातलाशी अभियान उस इलाके में शुरू किया जहां पर यह आतंकी वारदात हुई। उसी बीच टोपी एक गांव है जहां पर लोग रहते हैं और ये गांव जो है ये उसी मुठभेड़ या हम कहें कि जो आतंकी घटना घटी है उसके पास ही ये गांव है बफलियास के पास, जहां से गांव वालों का आरोप है कि पंद्रह लोगों को सेना ने जो है हिरासत में पूछताछ के लिए लिया, जिनमें ये तीन लोग भी शामिल थे जिनके शव जो है वहां उस घटनास्थल पर मिले। इनकी अगर पहचान बताएं तो एक का नाम मोहम्मद शौकत है जिनकी उम्र 22 साल बताई जा रही है। सफ़ीर हुसैन सबसे बड़े या हम कहें कि 40 से ऊपर की उम्र के थे, 45 साल उनकी उम्र है, और शबीर अहमद जिनकी उम्र 30 साल बताई जा रही है। इन तीनों के शव जो हैं वहां पर मिले और उसके बाद काफी हंगामा हुआ और यहां तक कि प्रशासन को इंटरनेट सेवाएं पूरे इलाके में बंद करनी पड़ी। लेकिन सरकार ने भी इस हत्याकांड या हम कहें कि इन मौतों का जो है गंभीर नोटिस लिया और उसके साथ ही जो है जांच शुरू कर दी और सरकार ने एक दिन बाद ही फैसला लिया कि जो मारे गए तीनों ये सिविलियन या तीन आम नागरिक हैं इलाके के, उनको न सिर्फ कंपनसेशन दी जाएगी बल्कि साथ ही साथ हर परिवार को एक एक सरकारी नौकरी भी दी जाएगी। तो वहीं पर साफ लगा कि जम्मू कश्मीर सरकार इस मामले को लेकर काफी गंभीर है। अगर सेना पर यह आरोप लगते हैं कि उनके कारण जो है इन तीन लोगों की जान गई है, इस बात का अंदाजा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि आज ही जो है सेना प्रमुख जो जनरल मनोज पांडे हैं, उन्होंने इलाके का दौरा किया और कई सारे लोग ये मानते हैं कि उनका दौरा सुरक्षा व्यवस्था का जायजा लेने से ज्यादा इसी बात पर था कि आखिर पुंछ और राजौरी के लोग जो हमेशा सेना के साथ रहे हैं और कभी भी जो है उन्होंने देश के विरोध किसी भी गतिविधि में खुलकर जो है न तो समर्थन किया और न ही साथ दिया, उन में कहीं ना कहीं सेना की छवि इस हादसे के बाद खराब होगी। और
अब बात तीन नागरिकों की मौत के बाद से इलाके में उपजे हालात की। सोशल मीडिया पर कुछ लोगों ने बर्बरतापूर्ण व्यवहार का वीडियो वायरल किया है, जिससे इस घटना से जुड़ा हुआ वीडियो बताया जा रहा है। हालांकि इस वीडियो की अभी कोई पुष्टि नहीं हो पाई है। बीबीसी की ही एक रिपोर्ट कहती है कि स्थानीय लोग दावा कर रहे हैं कि सेना के जवानों ने पास के ही मिलिट्री कैंप में ले जाकर लोगों को टॉर्चर किया और इनकी मौत हो गई। इसी रिपोर्ट में जिक्र है कि हिरासत में लिए गए अन्य पांच लोगों के परिजनों का दावा है कि वो भी बुरी तरह से टॉर्चर किए जाने के बाद आर्मी के अस्पताल में भर्ती हैं। कई मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया गया है कि इस घटना के सामने आने के बाद से कश्मीर के कई हिस्सों में तनाव है, जगह-जगह प्रदर्शन हुए हैं। प्रदर्शनकारी पुलिस से उलझे भी, कुछ जगह से पत्थरबाजी की घटना भी सामने आई है। दूसरी ओर 24 दिसंबर को आतंकवादियों ने बारामूला की एक मस्जिद में घुसकर सेवानिवृत्त एसएसपी मोहम्मद शफी मीर की गोली मारकर हत्या कर दी। राजौरी और पुंछ में तीसरे दिन भी इंटरनेट सेवा सस्पेंड रही। अब बात उस चर्चा की जिसका जन्म इस मामले के चलते हुआ। इस चर्चा के केंद्र में नगरोटा स्थित 16 कोर के कुछ आला अधिकारी हैं। कहा जा रहा है कि कोर के कुछ टॉप ऑफिसर्स को हटाने का फैसला लिया गया है। हालांकि इनमें से कुछ को हटाना पहले से तय था, लेकिन कुछ अधिकारियों को तीन नागरिकों की मौत के जवाब में हटाया जाना है। इन चर्चाओं में कितना दम है, अब ये जानते हैं।
सेना ने भी अब साफ किया है कि इस जांच में सेना पूरी तरह से पुलिस और प्रशासन की मदद करेगी और उसके संकेत आज ही तब सामने आए जब उस इलाके में एक बड़े सेना के अधिकारी को इंक्वायरी पूरे होने तक सेना ने फिलहाल कामकाज से जो है अलग कर दिया है ताकि निष्पक्ष जांच हो इस पूरे मामले की और सेना की क्या भूमिका है वो भी जो है सेना अपने स्तर पर कर रही है। आपको मैं एक दिलचस्प बात बताऊं कि पिछले साल ही जो है कश्मीर में एक फेक इनकाउंटर हुआ था, सेना पर आरोप लगा था और उसमें जो तीन आम नागरिक मारे गए थे वो मजदूर राजौरी के ही थे। कश्मीर में वो फेक इनकाउंटर हुआ था। उस वक्त भी जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा ने कहा था कि जांच को अंतिम पड़ाव तक पहुंचाया जाएगा और जांच हुई। सेना के उस अफसर पर जो है उसको निलंबित कर दिया गया, सेना से हटाया गया और उसके साथ साथ सेना के ही कोर्ट ने उन पर ये उनको जेल भेज दिया। लेकिन वो फैसला फिर सिविल कोर्ट में जो है उस सेना के अधिकारी को जो है जमानत मिली। लेकिन यहाँ पर जो सरकार पर और खासतौर से सेना पर यही दबाव है कि राजौरी और पुंछ का जो इलाका है वहां पर 2003 के बाद कोई स्थानीय तौर पर कोई भी आतंकवाद में शामिल नहीं हुआ था। देशभक्त लोग हैं, सेना की मदद करते हैं और सीमावर्ती इलाकों में सेना के लिए आम लोगों की मदद महत्वपूर्ण भी होती है और उसी के बलबूते पर वो आतंकवाद के खिलाफ या आतंकवादियों के खिलाफ कार्रवाइयां कर सकते हैं। तो अगर उसमें कहीं दरार पड़ती है इस हादसे के बाद, वो सेना के लिए अच्छा नहीं होगा और यही कारण है कि सेना भी दूध का दूध और पानी का पानी इस पूरे मामले में हासिल करना चाहती है और उन दोषी अधिकारियों को सजा देना चाहती है जिन पर ये आरोप इन तीन हत्याओं पर लगे हैं।
बात सैन्य अधिकारियों की हो रही है तो एक और अपडेट देते चले। Army chief general Manoj Pande आज पूंछ के दौरे पर पहुंचे। यहाँ के जंगलों में अभी भी आतंकवादियों की धरपकड़ के लिए सर्च ऑपरेशन चल रहा है। यहाँ पहुंचकर आर्मी चीफ ने सुरक्षा स्थिति का जायजा भी लिया। इसी कश्मीर में शांति की पहल के लिए याद किए जाने वाले पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की आज जयंती है। वाजपेयी ने कश्मीर के लोगों को आश्वासन दिया था कि वो वहां के मुद्दों को इंसानियत, जमहूरियत और कश्मीरियत के सिद्धांतों से हल करना चाहते हैं, जिसे आज भी पक्ष और विपक्ष के नेता जरूर दोहराते हैं। आज भी उनकी जयंती पर पक्ष और विपक्ष के नेताओं ने उन्हें श्रद्धांजलि दी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उन्हें पुष्पांजलि देने सदैव अटल स्मारक पहुंचे। खबरों का सिलसिला यहीं तक। अपने और अपनों का ख्याल रखिए। शुक्रिया। शुभ रात्रि।